टीम इंडिया के पूर्व कोच रवि शास्त्री ने टीम इंडिया के बल्लेबाज और विकेटकीपर KL राहुल को एक जरूरी सलाह दी है। रवि शास्त्री ने ये सलाह भारत और बांग्लादेश के बीच चेन्नई में खेले जा रहे पहले टेस्ट मैच के तीसरे दिन कमेंट्री करने के दौरान दी। दरअसल KL राहुल जब दूसरी पारी में बल्लेबाजी करने के लिए उतरे तो रवि शास्त्री कमेंट्री कर रहे थे। हालाँकि KL राहुल को क्रीज पर ज्यादा देर समय बिताने का मौका नहीं मिला, क्योंकि भारत ने अपनी दूसरी पारी में टी ब्रेक से पहले चार विकेट पर दो रन बनाकर घोषणा कर दी थी। साथ ही साथ राहुल इस तरह 19 गेंदों पर 22 रन बनाकर ही नॉट आउट होकर पवेलियन लौट गए। लेकिन KL राहुल ने भारत के लिए खेलते हुए इंटरनेशनल क्रिकेट में 8000 रन भी पूरे कर लिए हैं। जी हाँ, और दिलचस्प बात इसमें ये रही है कि उन्होंने ये उपलब्धि 200 मैच के दौरान हासिल की है। शास्त्री ने आगे ये भी कहा कि KL राहुल को अपनी क्षमता का एहसास होना जरूरी है। साथ ही साथ अगर वो माइंडसेट के साथ बल्लेबाजी करने उतरेंगे तो उस दिन वो अलग ही लय में नजर आएँगे। राहुल बांग्लादेश के खिलाफ पहली पारी में सस्ते में आउट हुए थे, जिसके बाद टेस्ट में उनके शामिल होने पर काफी सवाल भी उठाए गए थे। कुछ फैंस ने उन पर निशाना भी साधा था। इसका कारण ये है क्योंकि उन्होंने बावन गेंद खेलकर सिर्फ 16 रन पर ही आउट होकर चले गए थे और मिडल ऑर्डर में अपनी किसी भी तरीके की काबिलियत को साबित नहीं कर सके थे और इसी कारण से राहुल पर सवाल उठाए गए थे। जो मिडल ऑर्डर में उनको जिम्मेदारी दी गई थी, पहली पारी में भारत के टॉप ऑर्डर के जल्दी आउट होने के बाद उनको संभाली थी और वो खुद भी ज्यादा समय तक टिक नहीं सके थे, जिसके बाद ही फैंस उनसे ज्यादा नाराज भी नजर आए थे। केवल राहुल की पारी ने इतना ज्यादा प्रभावित किया था क्योंकि सोशल मीडिया पर काफी फैंस उनसे नाराज हुए और उन्होंने राहुल की जगह सरफराज खान को प्लेइंग इलेवन में शामिल करने की मांग भी की थी। वहीं अगर सरफराज खान की बात करें तो उन्होंने इसी साल की शुरुआत में इंग्लैंड के खिलाफ राहुल की जगह मिली थी, क्योंकि राहुल उस समय चोटिल होने के कारण टीम से बाहर चल रहे थे। सरफराज खान ने इस चीज का पूरा फायदा उठाया और पहले तीन टेस्ट मैचों में उन्होंने काफी प्रभाव भी छोड़ा था, जिसकी वजह से सोशल मीडिया पर KL राहुल की जगह अब सरफराज खान की मांग भी उठने लगी।